फेस्बुक के पूर्व कर्मचारी मारकेस लकी ने दावा किया है कि कई बार वरिष्ट अधिकारी राजनितिक दलों के इशारों पर कॉंटेंट मॉडरेशन टीम पर दबाव बनाते हैं इसके चलते कई बार फेस्बुक को अपने कम्यूनिटी स्टैंडर्ड से सब्जोहता करना पड़ता है लकी ने जोर देते हुए कहा कि अगर समय रहते फेस्बुक पर दिल्ली में दंगे भढ़काने वाले कंटेंट को रोका गया होता तो शायद इतनी भी घटना नहीं होती उन्होंने इस दोरान दिल्ली दंगो के साथ ही मयानमार जनसंगार और श्रीलंका की दंगो का भी जिक्र किया उन्होंने कहा कि फेस्बुक ने सही समय पर अपने कंटेंट पर एक्शन नहीं लिया जुसका परिणाम रहा कि इन सभी जगों पर दंगे भढ़के मार्क ने अपना ये बयान दिल्ली विधान सभा की शांती वो सद्भाव समिती की अधिकारियों के सामने दर्ज कराया बता दें समिती ने गुरुवार को फेस्बुक के खिलाफ नफरत फिलाने वाले कंटेंट को जान बूच कर नजर अंदास करने से संबंदित शिकायतों की सुनबाई करते हुए एक बैठक बुलाई थी आपको कैसा लगा ये वीडियो हमें कॉमेंट सेक्शन में लिखकर जरूर बताएं देश और दुनिया की तमाम बड़ी खबरों के लिए सुब्स्राइब करना ना भूलें टीवी नाइन भालत पर्श धुआ धुआ से ये शहर क्यों दिखता है सुना है बाजार में धुएं का सामान दिखता है ये दिवाली सिर्फ दिवाली